हाई दोस्तों वेलकम बैक टू दचटपट टीवी मैं आज आज आपके लिए लाया हूँ वंडर बॉक्स इंस्पाइरिंग लेजेंड डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों यह है एक 4-in-1 DIY एक्टिविटी पैक तो इस तरह का बॉक्स मिल जाता है हमें तो पीछे आप बॉक्स के देख सकते हो दोस्तों हम इसके अंदर क्या-क्या अक्टिविटी कर सकते हैं यहाँ पे सारी चीजे दी हुई है तो चलिए गाइस बिना वक्त वेच किया फटाफट से कर लेते हैं अंबॉक्स उसे पहले दोस्तों अभी तक चट्पोटे टीविए को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्ली से सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल आइकॉन भी दबा दो ताकि मैं जबी भी नई वीडियो अप्लोड करूँ वो वीडियो आपको तुरंधी मिल जाए तो चलिए दोस्तों फड़ा फट सा इसे ओपन कर लेते हैं यहां से तो यहां पर देख सकते हो दोस्तों इस तरह से ओपन करना होगा हमें तो बॉक्स ओपन होते हैं यहां पर देख सकते हो दोस्तों इस तरह का एक लेटर मिल जाता है हमें पेरेंट्स के लिए और यहां प पढ़ सकते हो इस तरह का एक बैग मिल जाता है देखते हैं दोस्तों इस बैग के अंदर क्या क्या दिया हुआ है और यहां पर पढ़ सकते हो देख सकते हो यहां पर लिखा है अपर आपको क्या क्या चीज़ें मिली है यहां पर सारी चीज़ें लिखी हुई है तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं जल्दी से वा यार देख सकते हो दो तो इतना बड़ा पोस्टर मिला है हमें यहां पर हमारे एपी जे अबदुल कलम सर की सारी चीज़ें दी हुई है उनकी लाइफ के बारे में यहां पर देख सकते हो उनकी फैमिली के साथ फोटो है यहां पर उनका एजुकेशन है और यहां पर एक फैमिली पिक है चाइल्डूल होम है फाक्वल्टी ओफ एरोनेटिक्स है वा भई तो यह देख सकते हो दोस्तों हमारी देश की फर्स सेटलाइट यह रही रोहीनी सेटलाइट और यहां पर देख सकते हो एपी जे अबदुल कलम सर को बच्चों के साथ और यहां पर स्पीच देते हुए और यहां पर पोकरान टू नुकलर टेस्ट के टाइम पर और यह रही हमारी पृत्वी मिसाइल की फोटो वा यार इतना अच्छा पोस्टर मैं तो इसे अभी मेरे रूम में लगाऊंगा यार बहुत ही अच्छा पोस्टर है बहुत ही इंस्परेशनल पोस्टर दिया हैं ल क्राब बुक बनाना होगा यहां पर इसे यूज करते हैं तो उनकी फोटो यहां पर लगानी होगी उनकी चाइल्डूड की और यहां पर उनकी एजुकेशन की फोटो लगानी होगी और यहां पर लिखा है ग्रेट साइन्टिस उनके साइन्टिस रिलेटेड वर्क्स की फो तो इसे रğब देते हैं गाई गया और यह कुछ it paper दिया हुआ है guys इसके अंदर देख सकते हो आप तो यहां पे लिखा है इसके साथ हमें क्या-kia चीज़ें मिली हैं इसमें सारी चीज दी हुई हैów वा भी तो इसे भी रख देते हैं साइड में वा यार यह रही एक गजब की चीज़ यह है वंडर बॉक्स का स्टिकर कलेक्शन तो देख सकते हैं दोसों यहाँ पर एक रॉकेट है यह है एक टेलिसकोप यह है एक सैटलाइट और यह रहा वेलकम टू मार्स और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों एपीज़ अब्दूल कलामशर का एक काटून भी बना हुआ है यहाँ पर प्रित्वी मिसाइल वा यार बहुत ही अच्छे स्टिकर्स हैं यहाँ पर इसे भी रख देते हैं साइड में तो देख सकते हो दोस्तों और एक बैग मिला है इसके अंदर इस बैग को भी ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर देख सकते हो लिखा है एपीज़ अब्दूल कलाम मैट पजल तो इसके अंदर मिलता है हमें पजल तो देखते हैं किस तरह का पजल है इसके अंदर तो दोस्तों आप देख सेकते हो इन लोगों ने बहुत ही अच्छा हमारे परियावरन का भी खयाल रखा है यार यहाँ पे बिल्गुल भी इन लोगों ने प्लास्टिक वाले बैक्स नहीं यूज किये हैं यह पूरे प्लॉट के बैक्स है मुझे बहुत पसंद आए यह बैक्स वा यार लगता है यह कोई पजल है ध्यान से निकाल लेते हैं तो देख सकते हैं सारा पजल टूट चुका है तो अभी मैं इस पजल को यहाँ पे जबा देता हूँ फटा फट से वा भई दोस्तों देख सकते हो मैंने यहाँ पर सारा पजल जमा लिया है तो आप देख सकते हो यहाँ पर पढ़ सकते हो यहाँ पर लिखा है तो इसका मतलब यह होता है कि दोस्तों मैं आपको हिंदी में बता देता हूँ सपना वो नहीं होता है कि जो आप रात में सोते हुए देखते हो सपना वो होता है कि जो आपको सोने ही ना दे वाह क्या बेतरीन कोट है सर का तो गाइस चलिया इसे रख देते हैं साइड में इस तरह से बहुत ही अच्छा पजल था तो इस बैक के साथ देख सकते हो यह कुछ मिला है पजल सॉल्व करने के लिए मैक्स का पजल लगता है मैक्स का ही पजल होगा तो देख सकते हो इस तरह का एक पेपर भी मिला है इस मैक्स पजल को सॉल्व करने के लिए तो दोस्तों मैं आपको स्टार्टिंग में बताया था कि इसके साथ एक पेन भी मिलता है तो उस पेन से हमें इस पजल को सॉल्व करना होगा तो यह रहा दूसरी अक्टिविटी तो अब इसके अंदर तीसरी अक्टिविटी भी देख लेते हैं तीसरी अक्टिविटी के साथ हमें क्या-क्या चीज़ें मिलती है तो यहाँ पे लिखा है EPG अब्दूल का नाम दौक औरी गयामी सेटलाइट वा यार तो इसके अंदर हमें सेटलाइट बनाने के लिए कुछ चीज़ें मिलती है देखते हो क्या-क्या चीज़ें हैं इसके अंदर वाउ देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे मिले हैं कुछ स्टिक्स और लगता है यह वाइट ग्लू है चिपकाने के लिए यह कुछ थर्मकोल्स है राउंड वाले और यह है एक अलुमिनियम फॉल और यहाँ पे सारी चीज़ें दी गई हैं सेटलाइट किस तरह से बना सकते हैं देख सकते हो दोस्तों तो शायद इसमें पुरा कट आउट होगा इस सेटलाइट को बनाने के लिए हा भई वा यार तो पीछे की और देख सकते हो दोस्तों हमें कहां से कट करना है सारी चीज़ें यहाँ पे ड्रॉइंग में दी हुई है तो हम इसे कट करके इस तरह का एक सेटलाइट भी बना सकते हैं वा दोस्तों मज़ा आ गया बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट है तो इसे भी रख देते हैं दोस्तों साइड में अब देखते हैं हमारी लास्ट वाली अक्टिविटी इसके अंदर क्या क्या चीज़े मिली है तो यहाँ पे लिखा है अब्दुलकलम रॉकेट लॉंचर वाव तो इसके अंदर रॉकेट लॉंचर बनाने के लिए चीज़ें दी गई है तो इसे भी निकाल लेते हैं बाहर तो यार यह तो बहुत अच्छी अक्टिविटी किट है तो यहाँ पे लिखा है वॉंडर बॉक्स, एपीज अब्दुलकलम वाट्स इंदर पैकेज तो इस पैकेज के अंदर आपको कहका चीज़ें मिली है यहाँ पे सारी चीज़ें दी हुई है और रॉकेट किस तरह से बनाना है यहाँ पे सारी चीज़ें समझाई गई है बहुत खीज और बहुत बहुत ही easy है बनाना इसे तो इसे कोई भी बना सकते है बहुत easy ली यह देख सकते हो मिला है एक रोप और यह रहा है एक रॉकेट का cut-out तो इसे फोल्ड करके हमें इस तरह से एक रॉकेट बनानी होगी तो दोस्तों मैं याप यह भी आपको बना के नहीं बताने वाला हूँ तो आपको खुद को ही करना है गाइस यह काम तो आपको बहुत यह अच्छी तरीकी से सीखने को मिल जाएगा आप खुद ही करोगे तो तो इसे भी रख देते हैं साइड में तो यह कुछ बैलून्स भी मिले गाइस आप देख सकते हो बहुत अच्छी क्वालिटी वाला बड़ा वाला बैलून भी दिया है तो वा यार मुझे तो यह एक्टिविटी बॉक्स बहुत पसंद आया दोस्तों तो इसे मैंने पर्चेस किया था Amazon से मैं आपको इसका प्राइस भी दिखा देता हूँ गाइस तो यह रहा दोस्तों Amazon आप यहां पर देख सकते हैं और इस बॉक्स का प्राइस है 505 रूपीस तो आप चाहे तो इसे बाइ कर सकते हो बाइ लिंक आपको नीचे दिस्क्रिप्शन में दिया गया है आप वहाँ से जाकर buy कर सकते हो तो दोस्तों चलिए देते हैं अभी shout out देख लेते हैं कल वाली वीडियो पर किसने किसने likes किया है और बढ़िया वाले comments किया हैं उन्हें दे देंगे shout out ये थी दोस्तों हमारी last वाली वीडियो my latest RC cars collection तो guys आप यहाँ पर देख सकते हो इस वीडियो के अंदर मैंने मेरे पास जितने RC cars से सभी का collection यहाँ पर दिखाया हुआ है तो guys यह रहा सिर्फ part 1 वाली वीडियो part 2 वाली वीडियो भी जल्दी आ जाएगी अगर आपने अभी तक यह वाली वीडियो नहीं देखिए तो यहाँ पर जरूर से देख लेना और बताना आपको वीडियो कैसी लगी और यहाँ पर देख सकते हो में मिले हैं 1.6 के लाइक्स तो यहाँ पर जरूर से 4000 लाइक्स तक कर देना और अपना सपोर्ट दिखाना चरपटोई टीवी को तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों इस वाली वीडियो पर आपको एक भी कमेट नहीं दिखाई देगा क्योंकि यार इस वाली वीडियो पर लग चुका है किट कंटेंट किट कंटेंट लगने पर एक भी कमेंट आपको नहीं दिखाई देगा मैंने आपको पिछली वाली बहुत सारी वीडियो में भी बताया था कि कभी कभी कमेंट्स टोंड ओफ हो जाते हैं तो मैं कम्यूनिटी सेक्शन में पोस्ट दालता हूँ वहाँ पर आकर आपको कमेंट करने के लिए बोलता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों इस वाली फोटो पर ओल्रेडी 128 लोगों ने कमेंट भी किया हुआ है उनके कमेंट्स आप यहाँ पर देख सकते हो 20 लोगों के नाम तो उनके नाम अभी मैं लेने वाला हूँ उसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ यहां भी जिसने भी किये हैं कमेंट सभी को शॉट आउट और जिसने भी किये हैं लाइक सभी को शॉट आउट और सभी को तैंक्यू तो पहला नाम आजाता है दोस्तों याँ पर सूरज शेटी, सतीश चोगले, ब्रिचपाल, श्वेता मुखीजा, शुबांकरदास, गेमर सौमजीत, शिवांच पांड़य, सुमन कुमारी, महेंद्रक खतिक, मौमिता घातक, रहान रजा, विजय कोराले, अंकीत, मनोटिया, मुंसिभ हुसेइन, अभिजीत रिंकी, लिगीरा, प्रदीपदास, थैंक्यू दोस्तों, इतने जबर्दस और इतने प्यारे कमेंट्स करने के लिए, अगर दोस्तों आप भी चाते हो, मैल हूँ, आपका नाम नेक्स्ट वाली वीडियो में, तो जरूर से इस वाली वीडियो पर लाइक कर देना, और कलम सर की एक स्क्राप बुक भी बना सकते हो, और एक सैटलाइट बना सकते हो, और एक रॉकेट भी बना सकते हो, और अपने फ्रेंड्स को इंप्रेस भी कर सकते हो, दोस्तों, इस वाले किट को आप परचेस करके, तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ आपसे हमें नेक्स वाल वीडियो में और कुछ धम्माक के दाट और इसके साथ तब तक के लिए बाई दोस्तों